कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का लक्षे के टॉप 10 डेलिकर एंटरफेर्स सीरीज में बहुत बहुत स्वागत है और आज 24 नॉमबर है आज भी हम रूच की तरह दस समसमाइक विश्व पर आधारित प्रश्णों पर चर्चा करेंगे तो इस वीडियो की पीडियाफ फाइल के लिए आप हमें टेलिग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और यह वीडियो को पूरा देखें वीडियो अप लोग अच्छी लगे तो जाए शेयर करें अपने दोस्तों में और सब्सक्राइब करना ना भोले सब्सक्राइब करने के पाद बैल आइकन को प्रेस जरू करें ताकि कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले बहुत सके तो चलते हैं कल के वीडियो के अंदर पूछेगे प्रश्ण पर तो कल के वीडियो के अंदर कुछ अगया प्रश्ण कुछ इस परकार था कि कोवेट नाइंटीन के लिए कम लागत वाली प्रेक्ष्ण किला किड कोवी रैप किस संस्था दोरा विक्सित की गईीiros। औप्शन से आयायईटी खड़क पूर आयायटी कानपूर। ब़ Content बोंबे यह दौरा नेमलिक्षित में से कौन सा एप का बैक एंड कोड जारी किया गया कौन सा एप का बैक एंड कोड जारी किया गया सूचना प्रोदगी की मंतरा लें दोरा आरोग दोमेंट का बैक एंड जारी किया और यह कामकाच के बारे में पारदर्शिता को लाने मदद करेंगा और इसके साथ ही इस एप ने कोविज नाइटें प्रभावित लोगों की पहचान करने में अप्रेल 2020 को लांच किया तो चलते हैं अगले प्रशन पर तो आज का हमार आगला प्रश्न है कि करनाटक सरकार ने बैंगलूरू टेक सम्मेलन 2020 में निमलिखित में से किस देश के साथ समझोते पर हस्ताक्षर किये मोई उपस्ताक्षर किये फिनलेंड यॉनाइटेट किंडम स्वीडन उप्रोक तो सभी तो इसका अंसर होगा उप्रोक तो सभी इन सभी देशों के साथ बैंगलूरू टेक सम्मेलन में करनाटक सरकार ने समझोते पर हस्ताक्षर किये और इसके साथ आठ समझोतों पर हस्ताक्षर हुआ जिसमें फिनलेंड ब्रिटेन स्वीडन अमेरिका और निडरलेंड इन देशों के साथ बैंगलूरू टेक सम्मेलन महाराष्ट्र तेलांगना गोवा महाराष्ट्र तेलांगना आंधर परदेश और दक्षिन में तमिल नाडू और के रला के साथ लगती है इसके साथ ही देखें तो करनाटक की राजधानी बैंगलोरू है परधान मंत्री परतमान बीयस यदुरप्पा और राज्येपाल वज सिंगापूर के मत्य किस सागर में सुरू होगा किस सागर में सुरू होगा अप्शन से अरब सागर जावा सागर अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी तो इसका अंसर होगा अंडमान सागर अंडमान सागर में सिंगापूर के बीच चलेगा अंडमान सागर में Simbax 20 का भारत और सिंगापूर के बीच में अभी इसके साथ ही Sitmax 20 अभ्यास 22 तोमर को अदमान सागर में संपन हो चुका है जिसमें भारत थाइलेंड में और सिंगापूर की नो सेनाओं के भी मद्द्द यह अभ्यास चल रहा औहुले इसके साथ ये गर अंद्रभान सअगर के स्थिति रखार अंद्रवानन आ और निकवार द्रीप समू crater पूर्व में स्थित है और पष्षिं बेयो बैंगॉल बंगाली के रखशन पूर्दिशा में इस्थित है इसके साथ ही सिंगापूर भारत समुद्री दोई पक्षी अभ्यास इंब्यक्स एक वर्ष एक वार्षिक अभ्यास है और इसे होगाँ में भारत दो हाजारर होगा जोगाँ कोशना किकांने हुए भारत दो हजार 202 में fails 만कि मेंफ की जा रही चांटी में अगर देखें दो हजार पाइस में इटली दो हजार बाइस में बराजील द्वारा ऑजी टूर्थ सिंगरंच elder समूIGHT मेर्व brain decentralized की की जाएगी जी ट्वंटी सिखर समयलन की स्थाफना उने सो निन्यानवे में साथ देशों अमेरिका करनाडा ब्रेटेंड जर्मनी जापान फ्रांस और इटली के विदेश मंत्रियों के निर्टेतों में की गई थी जी ट्वंटी समू अंतराश्टी आर्थिक सहयोग का एक मं समधीस के विकासिद विकासिल देश मंध़ देशों के निताओं को एक साथ एक मंच पर लेकर आता है 14 से पंदान नॉम्बा 2008 को जीटोई की समू का पहला सिखर सहमेलन वाशिंग्टन डिय सी में आयोजित किया गया था वॉसिंग्टन डिसी में आयोजित किया गया था पहला जो सम्मेलन था इसका 2008 में आयोजित किया गया था पर तो इसकी जो इस्थापना है वो इसका कोई मुख्याले इससाइ मुख्याले नहीं है चलते हैं अगले प्रश्ण पर तो आज का में अगले प्रश्ण है कि भारत अंतराश्टी चेरी ब्लॉस्म महतसब भारत अंतराश्टी है चेरी ब्लास्म महसब का आयोजन प्रतिवर्स किस राज्य में किया जाता है असम केरल मिघाले नागालेंड तो इसका अंसर होगा मिघाले चेरी ब्लास्म के मद्दे निजर किया जाता है यह भारत के सरद रितू के संस्करण की सुरुआत के रूप में इस थानी लोगों दोरा मनाया जाता है चेरी ब्लास्म जीनस प्रूनस के कई पेड़ों के फूल है और इनको आप इस चेतर में देख सकते हैं कि जीनस प्रूनस के फूल है और यह चेरी ब्लास्म के रूप में इनहीं को जाना जाता है मेगाले उत्तरपुर्व भारत का एक पहाडी राज्य है और यह है भारती राज्य आसम से उत्तर उततरपूर में दक्षिर और दक्षिर पूर्फ दक्षिर पूर्व दक्षिं में बांगलादेश से घिरा हुआ है इसकी लोकेशन अगर देखेंगे मांचित्र पर तो यह मिघाले हैं असम और इसके दक्षिन दक्षिन पर्शिम में हम बांगलादेश से इसकी सीमा को लगते हुए देखते हैं राजधानिस के श्रिलॉंग हैं मुख्यमंति पर परतमान में कौनराण संगमा और राजयपाल सत्यपाल मलिक हैं चलते हैं अगरे प्रशन पर एंसी सी ने अपना इस्थापना दिवस मनाया एकिस नवंबर बाइस नवंबर तेस नवं में राश्टे युदिस मारक को सरधांजली देकर हुई इसके साथ ही एंसी सी का गठन एंसी सी अधी नियम 1949 में किया गया था वर्तमान में इसके महान देशक राजीब चौपड़ा और इसका अधर्श वाकि एकता और अनुशाशन हैं और मुख्याले नई दिल्ली में इस अधर्शन साय मिताब बच्चन नसरी दिन शाह डर्वेंड सिंग वरूंड धवन तो इसका अंसर होगा नसरी दिन शाह भी नहीं दा शुदिन शाह को संगीत कला केंद्र एवार्ट्स में 2020 के आदित्य विक्रम विर्ला कला शिकर पुल्सकार से समानित किया गया है किसे समा रहे हैं बाहरी औरिटर के रूप में चुने गए हैं अमित सिंग सैन रविंद्र चावला जी सी मुर्मू दिपक जैस्वाल तो इसका अंसर होगा जी सी मुर्मू हाली में ग्रीश चंद्र मुर्मू को अगामी तीन वर्षों के कारेकाल के लिए आई पी यू जनेवा के ब 1089 में सांसदों के चोटो संभू के रूप में हुई थी और वर्तमान ए यह अलग-अलग देशों क्यास वेश्विक संगढठन का रूप में विक्सित हुआ है वर्तमान में कुल 179 देशों की संसद इस संगर्ठन के सदस्त्रे के रूप में शामिल हैं जिसमें भारत चीन इंडोनेशय जैसे बड़े देश और सेन मेरिनो और पलाव जैसे छोटे देश भी शामिल है इस संकटन का उद्देश एसे विश्व का निर्माण करना है जहां लोकतंत्र और संसत द्वारा शांती विकास के लिए लोगों की सेवा की जाए तो 1989 में इसकी स्थापना की गई इसका मोटो क्या है फॉर डेमकरेसी फ्वर एवरीवन चलता है आज की वीडियो के अगले प्रश्ण पर अगला प्रश्ण है हमारा एक पुस्तक जुगलबंदी और बीज़िएपी विफॉर मोधी के लेखक कौन है पुस्तक जुगलबंदी तो बीज़एपी विफॉर मो द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है और इस पुस्तक को वाइकिंग पैंगविंग परकाशक की वाइकिंग शाखा द्वारा इसको छापा गया है और इस पुस्तक में उननिस सो बीस में हिंदू राश्टवाद की उत्पत्ती से लेकर उननिस सो अठानवे से दो हजाचार के बीजेपी सरकार के गठन तक का विस्टलेशन किया गया है पूर्व परधान मंत्री पीवी नरस्रिमा राओ की जीवनी हाफ लॉयन हाउ पीवी नरस्रिमा राओ ट्रा चते हैं वीडियो के अगला प्रशने है हमारा कि पीम मोधी ने किस राज्य में ग्रामिड पेजल्पूर्ती परयोजना की अधार शिला रखी है आप्शन्स हैं। उत्तर पर्देश, मद्धे पर्देश, बिहार, राजिस्तान तो इसका अंसर होगा उत्तर पर्देश पीम मोदी ने उत्तर पर्देश के मिर्जापूर और विद्याजल छेतर के सोनभद रिजिलों में ग्रामीड पेजलापूर्ती परियोजना के अधार शिला रखी है इस से 2995 गाउं के सभी ग्रामीड घरों में घरेलू नलजल कनेक्शन उपलब्द कराये जाएंगे इन सभी गाउं में ग्राम जल और स्वच्छता समीतियां या पानी समीति का भी गठन किया गया है उत्तर पर्देश के वर्तमान मुक्यमंत्री योग्यारे तेना तथा वर्त इस फियर रिजर्व की अपनी सूची में शामिल किया है और सुंदरवन पन्ना राष्टी उध्यान बांदीपुर राष्टी उध्यान वाधवकर राष्टी उध्यान तो इस प्रशने का उत्तर आप सभी को कमेंट वॉक्स में देना है यह वीडियो आप लोग अच्छी लगी हो तो जादा जादा अपने दोस्तों में शेयर करें लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूले जिन्होंने अब दर चैनल सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस जरू करें अगली वीडियो की नौटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंचे इस वीडियो